हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है चिंता। प्रत्येक व्यक्ति, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष, किसी न किसी प्रकार की चिंता लगी रहती है। छोटी मोटी चिंताएं वाजिब है, होती भी है, लेकिन लिमिट से ज़्यादा चिंता करना, फिर शरीर में रोगों की वृद्धि, गंभीर रोग भी हो जाते हैं। आज हम चर्चा करेंगे चिंता और चिंता का कारण। हर व्यक्ति को किसी न किसी प्रकार की चिंता है और किसी न किसी व्यक्ति, वस्तु से संबंधित चिंता है। उसका पता कैसे करें? उसका पता करने के लिए ज्योतिष शास्त्र में अनेक सूत्र दिए हुए हैं, लेकिन विशेष जो सूत्र है वह है त्रिक भाव। और त्रिक भाव में भी त्रिक भाव किन्हें कहते हैं? छठे, आठवें और बारहवें भाव को त्रिक भाव कहते हैं। और त्रिक भाव में भी छठा भाव जो है वह बहुत ही महत्वपूर्ण भाव है। इसे रोग, ऋण, शत्रु का भाव भी कहते हैं। और छठा भाव जो है उपचय भाव भी इसे कहते हैं, गतिशील भाव है। और इस भाव का संबंध किसी भाव से बन जाए तो उस भाव से संबंधित चिंता बढ़ जाती है। मन संताप, मन में जो संताप है, जो चिंता है, उसको देखने के लिए हम छठे भाव को विशेष तौर से देखते हैं। तो कुंडली को देखना है, लग्न कुंडली को देखना है। आपकी जो लग्न कुंडली है उसे खोलें और आप छठे भाव को देखें। यदि छठे भाव में कोई प्लेनेट बैठा हुआ है तो उसे अवश्य देखें, वह किस भाव का स्वामी है। लग्न में जो राशि लिखी हुई होती है उसका स्वामी लग्नेश कहलाता है। द्वितीय भाव में जो राशि लिखी हुई होती है उसका स्वामी द्वितीयेश कहलाता है। आपको यहाँ पर एक चार्ट दिखाई दे रहा होगा, इस चार्ट को आप ध्यान से देखें। इस चार्ट में सभी राशियों के अंक लिखे हुए हैं। इन अंकों से ही आप उनके स्वामियों को समझ सकते हैं। जैसे मेष राशि का स्वामी मंगल है। लग्न अर्थात प्रथम भाव शरीर, लग्न का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो शरीर से संबंधित व्यक्ति को चिंताएं होती है। यदि लग्नेश छठे भाव में बलवान है तब भी छोटी छोटी चिंताएं व्यक्ति को लगी रहती है। कमजोर है तो ज़्यादा रहेगी क्योंकि शरीर में रोग भी रहेगा। लेकिन यदि लग्नेश छठे भाव में बलवान स्थिति में है तब भी व्यक्ति शरीर से संबंधित चिंताएं करेगा।
कहीं शरीर में कोई रोग तो नहीं हो जाएगा, या शरीर किसी गंभीर बीमारी से ग्रसित तो ना हो जाएगा, तो उसके बारे में व्यक्ति को चिंता रहती है। द्वितीय भाव की बात करें, द्वितीय भाव में जो भी राशि लिखी हुई है उसका स्वामी यदि छठे भाव में बैठ जाए तो धन से संबंधित, जमा पूंजी से संबंधित, बैंक बैलेंस से संबंधित चिंता रहती है। कुटुंब के सदस्यों से संबंधित चिंता रहती है। अगर आपने अपनी वाणी से, अपनी बोली से किसी व्यक्ति को बुरा भला कहा है तो उससे संबंधित चिंता भी बाद में व्यक्ति को होती है कि मैंने उस व्यक्ति को भला बुरा कह दिया। तो दूसरे भाव का स्वामी छठे भाव में हो तब भी ऐसी चिंताएं होती है। तीसरा भाव छोटे भाई बहनों का भाव है, पराक्रम का भाव है। आपका पराक्रम नहीं बढ़ पा रहा है, आपका मान सम्मान नहीं बढ़ पा रहा है, छोटे भाई बहनों से संबंधित कोई चिंता है, कष्ट है, उसके बारे में आप सोच रहे हैं, तो तीसरे भाव का स्वामी यदि छठे भाव में बैठ जाए तब ऐसी स्थिति बनती है। चौथा भाव भूमि, संपत्ति, मकान, वाहन, माता, उनसे संबंधित चिंताएं यदि चतुर्थेश चौथे भाव का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तब ऐसी स्थिति बनती है। पंचम भाव शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा, यदि आप प्रेम विवाह करते हैं तब भी ऐसी स्थिति देखी जाती है। संतान से संबंधित चिंता है तब भी देखी जाती है। कोई आप प्रबंधकीय कार्य करना चाहते हैं, अपने मस्तिष्क से कोई काम करना चाहते हैं, लेकिन उसके बारे में बार-बार सोचते हैं कि यह काम सफल होगा या नहीं, यदि पंचम का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो इस प्रकार की चिंताएं होती है। संतान, शिक्षा से संबंधित चिंता या कोई प्लानिंग कर रहे हैं उससे संबंधित चिंताएं व्यक्ति को होती है। छठे भाव का स्वामी छठे भाव में ही बैठ जाए, वैसे तो शास्त्रकारों ने इसे बहुत ही शुभ बताया है, लेकिन यदि कहीं कमजोर स्थिति में हो तो रोग से संबंधित चिंता, ऋण यदि लोन लिया तो उससे संबंधित चिंता, झगड़े झंझट उनसे संबंधित चिंता बढ़ जाती है। सप्तम भाव का स्वामी यदि छठे भाव में बैठ जाए, ऐसी स्थिति में पत्नी से संबंधित चिंता, पत्नी को कहीं रोग तो नहीं है, या लड़की की कुंडली है तो पति से संबंधित चिंता, यदि खुद का कोई व्यापार करते हैं तो व्यापार से संबंधित चिंता, पार्टनरशिप करते हैं तो उससे संबंधित चिंता। सप्तम भाव का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो नौकरों से संबंधित चिंता। आपका जो बिजनेस है वहाँ पर नौकर काम करते हैं, घर पे भी काम करते हैं तो नौकर बार बार नौकरी छोड़कर चले जाते हैं या उनसे संबंधित कोई चिंता है तब भी सप्तमेश यदि छठे भाव में बैठ जाए तो ऐसी स्थिति बनती है। आठवें भाव का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो आयु से संबंधित चिंता, पैतृक संपत्ति से संबंधित चिंता।
तो सभी भावों से चिंताएं देखी जाती है। नवम भाव का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो पिता से संबंधित चिंता, पैतृक संपत्ति से संबंधित चिंता, धर्म का यथाविधि पालन नहीं कर पा रहे हैं तो वह चिंता, कोई उल्टा सीधा काम कर लिया तो फिर चिंता, ससुराल पक्ष से संबंधित कोई बात है तो चिंता। नवम भाव से देखते हैं। दशम भाव नौकरी, सत्ता, मान सम्मान, पद नहीं मिल पा रहा तो चिंता, प्रमोशन नहीं हो पा रहा तो चिंता। ग्यारहवां भाव आय का भाव, बड़े भाई बहनों का भाव। एकादश का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तो सोर्स ऑफ इनकम से संबंधित चिंता, पैसा उतना नहीं मिल पा रहा तो चिंता, बड़े भाई बहनों से संबंधित चिंता। बारहवें भाव का स्वामी यदि छठे भाव में बैठ जाए, विपरीत राजयोग कहलाता है। वैसे तो छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी इन्हीं भावों में बैठे हों तो विपरीत राजयोग कहलाता है, लेकिन फिर भी बहुत सी स्थितियां देखनी पड़ती है। कमजोर स्थिति में हो, बारहवें भाव का स्वामी छठे भाव में हो, तब भी खर्चे से संबंधित चिंता, मुकदमे से संबंधित चिंता, झगड़ों से संबंधित चिंता, कोई उल्टा सीधा काम कर लिया तो चिंता, विदेश यात्रा कर रहे हैं वहाँ कोई नुकसान हो गया तो चिंता होती है। तो किसी भी भाव का स्वामी यदि छठे भाव में बैठ जाए तो उस भाव से संबंधित चिंताएं व्यक्ति की बढ़ती है। अलग-अलग कुंडलियों में अलग-अलग उपाय देखे जाते हैं, तभी समाधान होते हैं। तो आज आपने समझा कि किसी भी भाव का स्वामी छठे भाव में बैठ जाए तब चिंताएं बढ़ती है, और यदि छठे भाव का स्वामी भी इन भावों में बैठ जाए तब भी ऐसी स्थितियां बनती है। तो इसे अवश्य देखें और चिंता का पता करें कि आपकी चिंता का कारण वास्तव में क्या है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।